ख्याती हमारे साथ हैं ये बताने के लिए कि जो ब्रोकरिज हाउसे की रिपोर्ट आई थी उनके बाद स्टॉक्स ने किस तरह से रियाट किया है ख्याती कौन-कौन से स्टॉक्स पर रिपोर्ट्स आई है और कैसे रियाट किया है स्टॉक्स में सबसे पहर तो देखते हैं Aisha Motors almost 5% की तेज़ी से चल रहा है इस पर आज CLSA ने खड़िदारी किराइबर करा रखी है लक्षका है 3300 रुपीज का इवन दो अर्निंग्स में स्वे लेकिन वॉल्यूम्स में काफी मजभूती दिख रहा है और नियर टर्म में लेकिन कंपनी ने एलेक्ट्रिक मोटर साइकल में एंटर करने को लिए प्लान्स नाई दिया है फिर रिते हैं A.C.C. में 1% की तेज़ी से चल रहा है इस पर C.L.S. इसे ने A.C.C. पे कॉस्ट सेविंग्स और किपास्ती को बढ़ाने पर फोकस रखा है और आखरी में देखते हैं A.C.C. पे आउट-परफॉर्म की राइबर करा रखी है लग्ष रखा है 22,250 रुपीज का आईशर और A.C.C. मैंने आपको एक मिनिट इसलिए रुखने को कहा था क्योंकि आईशर मोटर फोकस में है यहां पर ब्रोकरिजिस के भी और आज तो यह निफ्टी के टॉप गिनर में है 6% उपर किसी के पास है तो क्या कॉल होगा क्या मुनाफ़ा जो मिल रहा है वो निक है कि लॉंग तर्म प्रोस्पेक्ट तो काफी जादा स्ट्रॉंग है यही शॉट तर्म के अगर मैं बात करूं तो थोड़ा सा मुझे लगता है कि एक दबाव यहां पर बना रह सकता है तो ऑल्दो आज की ट्रीडिंग सेशन में इस तरह है का हमें यहां पर नहीं देखने को मिलेंगे वो तक्रीवन 2300 से 3.5 के रह सकते हैं लॉंग टर्म में इसी शॉट और आइशर मोटर्स पर क्या कॉल होगा आसा आज वो करीब 2700 के असपास जेट कर रहा है 6% उपर निफ्टी का टॉप गेनर है अज विरकुल आइशर मोटर्स के भी बात करे तो बिसिकली ज आसपास का है और जो हम देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स भी बहुत बढ़िया यहां पे ग्रोथ हमें देखने को मिठी है ओवरॉल जो कि इनोंने लांच किये थे अगर मैं एक हिस्ट्री इसी उठाके देखो तो बहुत बढ़िया वोल्यूम में हमने यहां पे परोथरी दे तो कंपनी की प्रोड़ास को यानि की बेसिक जिस सेग्मेंट में कंपनी है और तो मोग इस सेग्मेंट में वहां पे बढ़िया डेमांड हमें देखने को मिलेगी आईशर मोटर में तो आईशर मोटर में भी लेकिन लॉंग टर्म का ही मैं परस्पेक्टिव देना हैं आने वाले अगर मैं दो से तीन महीने क्या एक क्या पर को रहा है तो इस तेजी का फायदा उठाकर आप आगे तो बढ़ सकते हैं लेकिन नजरिया दो से तीन महीने का होना चाहिए तब यहां पर